question number 86 में दिया है कि difference of two numbers है 1564 और after dividing the larger number by smaller cosine आएगा 6 और remainder आएगा 19 तो हमें बताना है कि smaller number क्या है आईए देखते हैं solution अगर larger number A है smaller number B है A minus B कितना दिया है 1564 फिर क्या बोला है कि अगर आपने larger number को smaller number से divide किया cosine 6 आएगा और remainder कितना आजाएगा आपका 19 तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि A जो आएगा वह 6 times B plus 19 आएगा यहां से क्या है B का value पूट कर देते हैं क्योंकि हमें तो smaller number चाहिए तो A का value पूट करते हैं A का value यहां पूट करेंगे 6B plus 19 माइनस B इसका value हो जाएगा 1564 5B equal to कितना हो जाएगा 1545 45 और 1964 हो जाएगा B का value हो गया 309 तो जो छोटा number है वो है 309 तो इस question का सही answer हो जाएगा option number D अगर आपको solution पसंद है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लें क्योंकि यहां पर सारे best QIQ का solution आपको मिलें डीटेल में